तो hey guys, welcome back to my channel short trade. और आज की वीडियो में बात करेंगे हम dishman carbogen एमिक्स के बारे में। देखो ये स्टॉक की कल comment आया था जिसके बारे में मैं वीडियो बना रहा हूं। अब देखो इस स्टॉक में मेरा क्या ओपिनियन है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, साथ में हम टेक्निकल चार्ट पर चलकर भी देखेंगे क्या शॉर्ट टर्म में अभी कोई मौका बन रहा है या फिर अभी हमें फिलहाल इस स्टॉक से दूरी बना के रखनी चाहिए। और पर्सनली मुझे स्टॉक कैसा लगता है वो भी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। तो सब हम स्क्रीन पर जानेंगे। बाकी मैंने इसकी detail, fundamental, future model, stock का फाइनेंशियल कैसा है, मैनेजमेंट कैसा है, इससे रिलेटेड कोई वीडियो नहीं बनी। अगर आप चाहते हैं तो comment कर दीजिएगा, मैं बना दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी हम सिर्फ टेक्निकल के बेस पर बात करेंगे। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपनी कंप्यूटर की लैपटॉप की स्क्रीन ओपन कर रखी है, आप देखिएगा। टेक्निकल चार्ट पर चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। इस तरह की information आपको डेली बेसिस पर मिलती रहती है। देखिए टेक्निकल चार्ट अगर आप देखेंगे उससे पहले एक बार आप नॉर्मली चार्ट देखिएगा, क्यों अभी आपको क्लियर होगा। ये अभी आप देखेंगे, चलो आज की परफॉर्मेंस को आप छोड़ दीजिएगा, मैं आज की परफॉर्मेंस की बात नहीं करूंगा, आप सीधा मैक्सिमम चार्ट देखिएगा। ये स्टॉक है ना दो हज़ार सत्रह से, कब, सितंबर दो हज़ार सत्रह, यानी कि सत्रह से अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ऑलमोस्ट पांच साल हो चुके हैं और पांच साल में स्टॉक अस्सी परसेंट, इकहत्तर बहत्तर परसेंट के आसपास गिर चुका है। और मैक्सिमम की बात करें तो भाई अस्सी परसेंट से भी ज्यादा ये स्टॉक गिर चुका था, आप देख सकते हैं नब्बे परसेंट तक। बाद में थोड़ा सा रिकवर हुआ, बट आप देख लो पिछले पांच साल में स्टॉक की परफॉर्मेंस कोई खास नहीं है। अब देखो मैं आपको ऐसे ही नहीं बता रहा हूं, मैंने इसका जो है सी ए जी आर भी चेक किया, तो आप सबसे पहले नाम पढ़ सकते हैं यहाँ पर dishman carbo. आ, इसके नीचे जैसे हम सी ए जी आर वाले पोर्शन पर आएंगे तो आप यहां पर देखेंगे ये स्टॉक पिछले पांच साल में माइनस तेईस परसेंट का सी ए जी आर, तीन साल में माइनस सत्रह और एक साल में माइनस तिरपन। पिछले पांच सालों में इसका नेगेटिव सी ए जी आर है। मतलब अगर किसी ने इसमें पांच साल पहले पैसा भी लगाया होगा ना तो वो भी लॉस में होगा, तीन साल पैसा लगाया होगा वो भी लॉस में होगा, पिछले एक साल में पैसा लगाया होगा तो वो भी लॉस में होगा। मतलब इन्वेस्टमेंट के हिसाब से ये स्टॉक में मुझे कोई खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आई। आप आर ओ ई देख सकते हो, रिटर्न ऑन इक्विटी, आप इसके कंपाउंड Profit ग्रोथ देख सकते हो। चलो लास्ट ईयर की बात करें तो ठीक है, आप यहां पर इसकी सेल्स ग्रोथ देख लो, कुछ भी खास नहीं है। तो मुझे इसका कोई डेटा खास नजर नहीं आया, तो इस हिसाब से मैं इसलिए पर्सनली इस स्टॉक को रिकमेंड भी नहीं करता हूँ, ना ही मुझे स्टॉक पसंद है। बाकी डिटेल वीडियो में बताऊंगा, कभी डिस्कस करूंगा। तो इसीलिए ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी मुझे कोई खास पसंद नहीं आया, बट शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर आपको टेक्निकल की नॉलेज हो तो आप इसमें फायदा उठा सकते हैं। अब वो कैसे, वो आप टेक्निकल चार्ट पर चलकर देखेगा। तो हम यहाँ पर इसका टेक्निकल चार्ट ओपन करते हैं, तो वैसे तो ये अपने सपोर्ट लेवल के पास हमें नजर आ रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ये नब्बे पिचानवे रुपए के आसपास का इसका सपोर्ट लेवल है, उसी के आसपास स्टॉक है। और इससे पहले भी ये दो बार यहां पर सपोर्ट लिया। और अगर हम थोड़ी सी इसकी पास्ट हिस्ट्री में जाएंगे, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूं, समझने में थोड़ी आसानी होगी। तो आप यहां पर देखेंगे ये काफी टाइम पहले इसी लेवल पर था, था। कब था ये, अगर मैं आपको डेट भी दिखाऊं यहां पर, क्योंकि इसमें पिछले कुछ टाइम में अच्छी खासी तेजी आई थी, मार्च दो हज़ार इक्कीस में इसी लेवल के आसपास था, इसी लेवल से भागा था और उसके बाद दोबारा इसी लेवल पर ये जून दो हज़ार बाईस में आ चुका था।
अब स्टॉक जो है जहां तक उम्मीद है थोड़ा इसी लेवल पर कंसोलिडेट करेगा। देखो मैं आपको पहले ही बता दूं, ये स्टॉक अगर आप बाय करने की सोच रहे हो तो बहुत ज्यादा रिस्की स्टॉक है, मैंने इसीलिए आपको यहाँ पर चार्ट दिखाया है। तो आप बाय करने से पहले एक बार सोच लेना, इसीलिए मैं इसको पर्सनली रिकमेंड भी नहीं करता हूँ, नहीं मुझे कोई खास स्टॉक पसंद है। तो अब ये स्टॉक अगर आपने बाय कर भी लिया है लॉन्ग मतलब हाई लेवल पर, तो आपको क्या करना चाहिए। देखो अभी स्टॉक जो है थोड़ा सा परेशान करेगा, उसके बाद आपको निकलने का मौका जरूर मिलेगा, इस तरह की तेजी आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगी। तो अगर आप बहुत कम रिस्क लेते हैं, अगर ज्यादा रिस्क लेते हैं तो कोई बात नहीं, इसमें बने रह सकते हैं। अगर आप बहुत कम रिस्क लेते हैं तो ये स्टॉक ऊपर जरूर जाएगा, जैसे ही ऊपर जाएगा ना आपको निकलने का मौका मिलेगा ना, तो मेरे अकॉर्डिंग आप निकल जाना अगर आप बहुत कम रिस्क लेते हैं। अगर आप ज्यादा रिस्क लेते हैं बने रह सकते हैं, स्टॉक परेशान करेगा, फिर दोबारा इसमें तेजी जरूर आएगी, बट उसमें लगने वाला है काफी टाइम। तो इस लेवल पर फ्रेश एंट्री को भी रिकमेंड नहीं करूंगा मैं, और ना ही मैं इसको होल्ड करने के लिए रिकमेंड करूंगा। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपका लंबे समय का व्यू है तो एक अलग पॉइंट है, और वो भी एक लिमिटेड पैसा लगाकर, ऐसा नहीं कि आपने पैसा लगा देना आंख बंद करके। मैंने C A G R, R O E का सेल्स ग्रोथ, Profit ग्रोथ सब कुछ मैं बता रहा हूं आपको, मैंने दिखाया भी, उस हिसाब से मुझे इस स्टॉक में कोई खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आती, इसलिए मैं ना रिकमेंड करता हूं आपको, और ना ही मैं इस स्टॉक में आपको, चाहे वो फ्रेश एंट्री ले रहे हो चाहे आपने बाय कर रखा हो, होल्ड करने की सोच रहे हो, मैं रिकमेंड नहीं करता हूं बिल्कुल भी, और ना ही मैं इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने वाला हूं। क्लियर है? अब आपका कोई डाउट, कोई क्वेश्चन इस स्टॉक से रिलेटेड है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं। और stock market news, stock market update और इस तरह की वीडियोज आप डेली बेसिस पर चाहते हैं तो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, और साथ में ट्रेडर लकी को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल सेक्शन में जाएंगे, वहां पर आपको ट्रेडर लकी नजर आएगा, यहां पर आपको स्क्रीनशॉट भी नजर आ रहा होगा, जाके चैनल सेक्शन में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लकी शेयर्स को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप पेनी स्टॉक में इंटरेस्टेड है, वहां पर सिर्फ पेनी स्टॉक्स की वीडियो मिलेंगी आपको, तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। और इंडिया के टॉप ब्रोकर्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाइएगा भाई लिंक पर क्लिक कीजिएगा और अपना डीमैट अकाउंट ओपन कीजिएगा। तो मिलते हैं एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।